आप जो ये देख रहे हैं पीछे, ये अधवारा समूह की प्रसिद्ध नदी करेह है। अधवारा समूह की नदियाँ हाया घाट में एक साथ मिलकर के करेह नदी कहलाती है और उसके बाद इसका स्वरूप बहुत ही विकराल हो जाता है। खास करके बरसात के दिनों में ये बहुत ही भयावह दिखती है। नदियों से मनुष्य का प्राचीन संबंध है। हमारी सभ्यता नदी के किनारे ही विकसित हुई थी। प्रथम सभ्यता सिंधु नदी के किनारे विकसित हुई थी, जिसे हम सिंधु घाटी की सभ्यता कहते हैं। पुराने समय में ये नदियाँ यातायात के रूप में विशेष रूप से इस्तेमाल की जाती थी, क्योंकि उस समय स्थलीय यातायात के साधन बहुत ही कम थे। नदियाँ हमारी धरोहर हैं, आज इन्हें संरक्षण की आवश्यकता है और इनकी गति सदैव पश्चिम से पूरब की ओर ही होती है, क्योंकि हमारी पृथ्वी की जो गति है वह भी पश्चिम से पूरब की ओर है। <clears throat> आज के इस विकास के दौर में आवश्यकता है इस नदी को संरक्षित रखने का और इसके लिए एक बड़े अभियान की शुरुआत करने की आवश्यकता है और सभी नदियों को एक साथ जोड़ने, उसमें कचरे नहीं डालने की आवश्यकता है ताकि ये नदियाँ शुद्ध रहे और हमारी धरोहर कायम रहे। धन्यवाद। कृपया हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें।